हाई फ्रेंड्स अगर आप हमारे वीडियो सबसे पहले देखना चाहते हैं तो अभी हमारा चानल सब्सक्राइब करें और बेल आइकोन दबाएं विदेश मंत्रा ले ने कबूला महीनों पहले से पता था मेहुल चॉक्सी के आंटेक्वा कनेक्शन वक्त रहते मोधी सरकार में नहीं की कारवाई प्यल्ली घोटाले के आरोपी मेहुल चॉक्सी को लेकर अब मोधी सरकार सवालों में खिरती जा रही है अब ये बात चामने आई है कि सरकार को महीनों पहले से उसके इरादों का पता था फिर भी उसमें वक्त रहते सही कारवाई महीं की दरसल मेहुल चॉक्सी ने भारत से भागने के बाद आंटिकवा की नागरिक्ता ले ली है अब उस तो शिकंजा कसना और और भी मुश्किल हो गया है इसके बार जब आंटिगवा पर महुल चौकसी को नागरिक्ता देने के लिए सवाल खड़े हुए तो उसने बताया कि महुल चौकसी के लिए भारत सरकार और उसकी एजनसियों ने क्लियरंस दिया था आंटिगवा का कहएना है कि भारत सरकार सी चौकसी के खिलाफ कोई सूचना नहीं थी यहाँ तक की सेबी ने भी चौकसी के नाम पर मनजूरी दी थी चौकसी के बैगराउंड की सक्ती से जाज की गई लेकिन उसके खिलाफ कुछ नहीं मिला था अब विदेश मंत्राले की प्रवक्तर शुक्रवार को बताया कि मेहुल चौक्सी को आंटिगवा में नागरिक्ता लेने के लिए मार्च 2017 में मंजूरी दी गई थी, यानि उसकी भागने के 10 महीने पहले, लेकिन अब जबाल ये उठता है कि जो सरकार को पता था कि उसी ने मे शोड़ने के बाद वहाँ जा सकता है, तो सरकार ने पहले ही कारवाई क्यों नहीं की, मेहुल चौक्सी जनवरी 2018 में देश शोड़ कर भागा था और आंटिगवा का पासपोर्ट उसने पिछले महीने जुलाई में लिया, इस बीच वो अमेरिका में था, अगर सरकार चाती तो आंटिगवा से पहले ही बात कर उसको पासपोर्ट मिलने से रोक सकती थी, यहां तक कि इसी साल अप्रेल में प्रधान मंतरी मोदी एक बैठक के दौरान आंटिगवा के पीएम गास्टन ब्राउने से भी मिले थे, लेकिन लगता है उन्होंने इस मुद्दे को यह दोनों पूरे परिवार के साथ इसी साल जन्वरी में देश शोड़कर भागने में कामयाम हो गये। 31 बैंकों के एक किंसोर्टियम से मिहुल चौकसी और उनकी कमपनियों द्वारा 5,280 करोड रुपे के एक और लोन की जाच की जा रही है। यह मामला पंजाब नाशन बैंक होटाले से अलग हट कर है। थाले से अलग हूँ एक और रही है। यह मामला प्रुपे के जाच की जाच कि लिए झाले से वनकी जाच कि भी जाच किसे और विए यह जाच कि भी है।